Superstar Hrithik Roshan की आने वाली फिल्म के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि 2024 से लेकर 2026 तक आने वाली है। ऋतिक रोशन की बहुत बड़ी बड़ी फिल्म आ रही है जो कि बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन करने का दम रखती है। तो चलिए देखते हैं ऋतिक रोशन के आने वाले फिल्म के बारे में जानते हैं। वीडियो को एक सेकेंड भी स्किप मत कीजिए। नंबर वन, war 2। ये फिल्म ऋतिक रोशन की सबसे मच अवॉर्डेड फिल्म है, जिसके लिए ऑडियंस सुपर एक्साइटेड है, क्योंकि इस फिल्म के लीड रोल में इनके साथ जूनियर एनटीआर भी दिखाई देंगे। इस फिल्म में ब्यूटीफुल एक्ट्रेस कियारा आडवाणी होंगी। ये फिल्म में हमको कबीर का काफ़ी डिफरेंट साइड देखने को मिलेगा। कबीर war 2 के अंदर काफ़ी वायलेंट रोल में देखने को मिलेंगे। ऐसा टाइगर 3 के पोस्ट क्रेडिट सीन से पता चलता है। ये फिल्म 2019 में आई ब्लॉकबस्टर एक्शन वार का सीक्वल होने वाला है। ये फिल्म 475 करोड़ का बम्पर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करके ब्लॉकबस्टर हिट रही थी। war 2 फिल्म में जूनियर एनटीआर नेगेटिव रोल में दिखाई देंगे। फिल्म में ये एक खतरनाक विलेन के किरदार में दिखाई देने वाले हैं। इस बार ऋतिक रोशन के सामना जूनियर एनटीआर के साथ होने वाला है, जिसे देखकर बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ही पार्ट वन में टाइगर श्रॉफ थे। War 2 Y R F universe की छठी फिल्म होने वाली है। एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, वार, पठान, टाइगर 3 के बाद ये फिल्म को आयन मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं, जो कि ब्रह्मास्त्र जैसी heavy V F X based film को डायरेक्ट किए थे, जो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी। वही वार फिल्म को सिद्धार्थ आनंद डायरेक्ट किए थे। फिल्म की शूटिंग फॉरेन लोकेशन पर शुरू हो चुकी है। ये फिल्म 14 अगस्त 2025 के मौके पर आने वाली है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रचाने का दम रखती है, क्योंकि फिल्म की हाइप काफ़ी तगड़ी बनी हुई है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कितना करोड़ का कलेक्शन कर सकती है, फिल्म का पोटेंशियल कितना है, आप लोगों को अंदाज़ा लगाकर कमेंट बॉक्स पर लिखकर आप सभी को बताना है। नंबर 2 पर Krrish 4। ये फिल्म क्रिश फ्रेंचाइज की फोर्थ इंस्टॉलमेंट होने वाली है। कोई मिल गया क्रिश और क्रिश 3 के बाद ये ऋतिक रोशन की सबसे मच अवॉर्डेड फिल्म है, जिसका दर्शक काफ़ी सालों से वेट कर रहे हैं। फिल्म को डायरेक्टर करण मल्होत्रा डायरेक्ट करने वाले हैं। इनकी लास्ट फिल्म शमशेरा थी, जो कि बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। इसके अलावा ये ऋतिक रोशन के साथ अग्निपथ जैसे सुपरहिट फिल्म कर चुके हैं। Krrish 4 के स्क्रिप्ट रेडी हो चुके हैं। फिल्म की कहानी एकदम मैजिकल होंगी, ऐसा राकेश रोशन जी कंफर्म किए थे, जो कि फ्रेंचाइज की पिछली तीनों फिल्म को डायरेक्ट किए थे। इस much awarded super hero film का प्री प्रोडक्शन का काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है। फिल्म की शूटिंग इसी साल से शुरू होने वाली है। यह फिल्म हमको 2025 के एंड नहीं तो अर्ली 2026 तक देखने को मिलेंगे। Number 3, gym spin off. ये फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होंगी, जिसमें जॉन अब्राहम मेन लीड में दिखाई देंगे। जिम के कैरेक्टर पर भी एक पूरा फिल्म आने वाली है।
जिम हमको पठान के अंदर देखने को मिला था नेगेटिव रोल में। जिम का कैरेक्टर ऑडियंस को काफ़ी पसंद आया था। अब इस कैरेक्टर पर हमको जिम की बैक स्टोरी देखने को मिलेंगे। जिम और कबीर दोनों एक ही यूनिट के ही थे, दोनों रॉ के बेस्ट एजेंट्स थे। तो hrithik roshan फिल्म के अंदर देखने को मिल सकते हैं स्टैंडर्ड कैमियो रोल में। फैंस दोनों को एक साथ देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। नंबर 4 पर Fighter 2, ये फिल्म भी आने वाली है। फाइटर जब अनाउंस हुई थी तभी अनाउंसमेंट कर दिया गया था कि फाइटर एक फ्रेंचाइज होने वाली है, यानी कि इसके मल्टीपल पार्ट्स आने वाला है और hrithik roshan हर मूवी के पार्ट होंगे। Well, Fighter movie box office पर काफ़ी डिसेंट कलेक्शन कर रही है। इतने तगड़े रिव्यूज के बाद भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अंडर परफॉर्मेंस कर रही है। वैसे अच्छी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन क्यों नहीं कर पा रही है? सेम मिशन रानीगंज के साथ भी हुआ था। इस फिल्म का बजट 250 करोड़ है। फिल्म अभी तक 230 का कलेक्शन कर चुकी है। तो क्या ये कमाल की एक्शन फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाएगी, हिट का टैग ले पाएगी? नंबर 5 पे है एक अनटाइटल फिल्म। ये फिल्म इंडियन सिनेमा के सबसे बड़ी फिल्मों में से एक होने वाली है। जी हाँ, ये फिल्म एक मल्टी स्टारर एक्शन फिल्म होंगी जिसमें ग्रीक गॉड hrithik roshan और रेबल स्टार प्रभास लीड में दिखाई देंगे। ये फिल्म एक मेगा बजट फिल्म होंगी जिसको पठान के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद डायरेक्ट करने वाले हैं। फिल्म को पुष्पा जैसे बड़ी पैन इंडियन फिल्म के मेकर्स मैत्री मूवी मेकर्स प्रोड्यूसन करेंगे। ये फिल्म hrithik roshan और प्रभास की पहली फिल्म होंगी साथ जिसमें ये दोनों काफ़ी स्टाइलिश अवतार में देखने को मिलेंगे। ये बड़ी एक्शन थ्रिलर फिल्म अभी पोस्टपोन हो चुकी है क्योंकि प्रभास और hrithik roshan की कई सारी फिल्म आने वाली है। इसी वजह से ये फिल्म कुछ सालों के लिए होल्ड पर जा चुकी है, लेकिन फिल्म कंफर्म आने वाली है। वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप लोग hrithik roshan के आने वाले किस फिल्म का सबसे ज़्यादा वेट कर रहे हो, आप सभी को कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।